जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का HiIQ Education में। BPSC एग्जाम को ध्यान में रखते हुए आज की हमारी क्लास बिहार स्पेसिफिक क्लास होगी, जिसमें हम बिहार के भूवैज्ञानिक संरचना, वहाँ की चट्टानें, उनकी क्या-क्या विशेषताएं हैं और साथ में बिहार के फिजिकल डिवीजन की बात करेंगे। उसके साथ हम देखेंगे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जो BPSC ने पहले पूछे थे, ताकि आपको ये अंदेशा हो जाए कि आपकी प्रिपरेशन जो है एग्ज़ाम ओरिएंटेड है या नहीं। क्योंकि हमारी ये पहली क्लास है बिहार स्पेसिफिक, तो इसलिए बिहार के बारे में थोड़ा सा जानना ज़रूरी है। मैंने पहली स्लाइड भी बिहार के रिलेटेड बनाई है, जो आप देख सकते हैं बिहार का भौगोलिक विस्तार क्या है, उसका आकार, क्षेत्रफल, तो ये सब इसमें कुछ पढ़ाने वाला है नहीं, ये आप खुद देख लीजिएगा। और मैं इसको इसलिए भी स्किप कर रहा हूँ कि आजकल ऐसे क्वेश्चंस BPSC ने पूछना बंद कर दिए हैं। इस तरह के क्वेश्चंस पहले पूछे जाते थे, अब जो है इस तरह के क्वेश्चंस नहीं आते हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी आप इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा। पढ़ने वाली क्या चीज़ है उसको हम देखते हैं। पहली चीज़ हम देखेंगे कि बिहार का जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर, भूवैज्ञानिक संरचना क्या है। देखिए, बिहार के अगर आप जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर की बात करें तो वहाँ की चट्टानें जो हैं वो अलग अलग एज में बनी थी, इसलिए उनको चार भागों में बांटा गया है। अब ये चार भाग में जो चट्टानें हैं इन सबको एक एक करके हम देखेंगे। उससे पहले हम इनके क्ला, एज क्लासिफिकेशन के बारे में देख लेते हैं, कौन सी चट्टान किस एज में बनी थी, कौन कितनी पुरानी है, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि कौन से भाग में जो चट्टान है वो सबसे पुरानी है, सबसे नई कौन सी चट्टान है। क्रोनोलॉजी में भी आपको आ सकता है सजाने के लिए, ठीक है। और ख़ासकर ये जो चट्टानें हैं, जिन चट्टानों से बनी है, उनमें किस तरह के खनिज पदार्थ पाए जाते हैं, किस तरह की इंडस्ट्री का विकास हुआ है, तो ये सब जाना आपके लिए ज़रूरी है। इसलिए पहली क्लास क्या होगी हमारे पास कि बिहार के भौगोलिक संरचना के बारे में हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। चलिए पहले ये ये वाला पार्ट हम शुरू करते हैं। उसके पहले हम रॉक एज क्लासिफिकेशन, मतलब जो चट्टानें हैं उनका क्लासिफिकेशन किस तरीके से हम करें। देखिए, पहला जो चट्टान है, जो दुनिया में सबसे पहली चट्टान बनी थी, उस उन चट्टानों के क्रम को हम क्या कहते हैं, आर्कियन। आज से करोड़ों साल पहले जब पृथ्वी जो है अपनी गर्म अवस्था में थी, तो वो धीरे धीरे ठंडी होनी शुरू हो जाती है। उसमें ज्वालामुखी का एक विस्फोट हुआ था, जिसमें से लावा और मैग्मा जो है बाहर आना शुरू हुआ और उसके पश्चात ठंडा होने के बाद वो चट्टानें बन गई। तो वो जो चट्टानें थी वही आर्कियन सिस्टम की चट्टानें कहलाई थी। वो इग्नियस रॉक थी, आग्नेय चट्टानें थी, है ना। आपने नीस के बारे में पढ़ा होगा। नीस क्या है कि उन्हीं में से निकला हुआ एक रूपांतरित चट्टान है आर्कियन सिस्टम से। तो सबसे पुराना चट्टान जो है कौन सा है, नीस जो है इग्नियस रॉक्स आपने पढ़ा होगा। तो वो किस क्रम में आ जाता है, वो आर्कियन सिस्टम में आ जाता है। ओके, तो ये सबसे पुरानी चट्टानें हैं। भारत में इसका विस्तार कहाँ पे है, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, छोटा नागपुर प्लेट्यू में आपको दिख जाएगा। इवन राजस्थान का दक्षिण पूर्वी भाग है वहाँ पे भी मिलेगा, बुंदेलखंड का प्लेट्यू वहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाएगा। ये वो वाला टाइम था जब उसमें जीव जो है अभी नहीं आए थे, इसलिए इसमें जीवाश्म जो है नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, नो फॉसिल्स फाउंड।
उसके बाद आप जाते हैं चट्टानें जो है रूपांतरित हो जाती हैं एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में, ठीक है। कुछ समय के बाद जो है इरोजन यानी कि अपरदन और सेडिमेंटेशन, हिंदी में क्या बोलते हैं उसको, अवसादी, अवसादीकरण, है ना। तो अपरदन और अवसादीकरण के कारण ये चट्टानें धारवाड़ किस्म की चट्टानों में बदल गई। धारवाड़ किस्म की चट्टानें कौन सी हैं? ये प्री कैम्ब्रियन टाइम में बनी हुई चट्टानें हैं। ये भी बहुत करोड़ों साल पहले बनी हुई चट्टानें हैं। एग्जैक्टली देखिए कैम्ब्रियन क्या है, ये जियोलॉजिकल टाइम स्केल पे इसको मेजर किया जाता है। अभी हमने इसमें पीएचडी नहीं करनी है, इसके लिए अलग से वीडियो बन जाएगी अगर आपको पूरा समझना पड़ेगा। बस आप इसको थोड़ा सा समझ लीजिए कि प्री कैम्ब्रियन है, ओके। और ये बात भी याद रखिए कि आर्कियन सिस्टम की चट्टानें जो हैं बिहार में नहीं पाई जाती, बिहार में धारवाड़ किस्म की चट्टानें पाई जाती हैं, ठीक है। अभी हम जब मैप में देखेंगे तो एक एक करके डिस्कस कर लेंगे। ये प्री कैम्ब्रियन चट्टानें हैं, ओल्डेस्ट सेडिमेंट्री रॉक्स, ठीक है। अप-, अपरदन और अवसादीकरण के कारण ये सबसे पुरानी जो है सेडिमेंट्री रॉक्स पाई जाती हैं दुनिया में। क्या इसमें फॉसिल्स पाए जाते हैं? इसमें फॉसिल्स नहीं पाए जाते। ऐसा विश्वास है कि उस समय या तो, अ, जीव जो है वो नहीं आए थे, या फिर अगर वो आए भी होंगे, लाइफ फॉर्म अगर एग्जिस्ट करती भी होगी तो इतनी पुरानी हो चुकी है कि आज के अभी इस वक्त उनके अवशेष पाना एक तरह से नामुमकिन है, ओके। तो भारत में इस तरह की चट्टानें कहाँ पे हैं? धारवाड़ किस्म की चट्टानें अरावली की पर्वत श्रेणी, कर्नाटका शिमोगा डिस्ट्रिक्ट जो है वहाँ पे मिल जाएगा, जबलपुर, नागपुर, और उसके साथ साथ अगर आप गुजरात में देखेंगे, जम्मू कश्मीर की बात करें तो यहाँ पे आपको लद्दाख, जास्कर रेंजेस यहाँ पे मिलेंगे, और उत्तराखंड में आपको कुमाऊं और गढ़वाल एरिया में भी आपको धारवाड़ किस्म की चट्टानें देखने को मिल जाएंगी। आर्थिक रूप से जो धारवाड़ किस्म की चट्टानें हैं उनकी विशेषताएं क्या हैं कि यहाँ पे आपको, अ, कीमती खनिज आपको मिल जाएंगे, सोना मिल जाएगा आपको, प्लेटिनम मिल जाएगा, और साथ साथ में आयरन के अवशेष भी यहाँ पे मिल जाते हैं धारवाड़ किस्म की चट्टानों में, ठीक है। उसके बाद समय के साथ, अ, इरोजन और सेडिमेंटेशन के कारण ये चट्टानें फिर कडप्पा सिस्टम की चट्टानों में बदल जाते हैं। कडप्पा सिस्टम में आपको, कडप्पा आंध्र प्रदेश में एक डिस्ट्रिक्ट है जिसके नाम से ये जाना जाता है। तो ये कहाँ पे मिलेगा आपको? आंध्र प्रदेश में मिलेगा, राजस्थान में मिलेगा, ठीक है। इसमें, अ, क्या-क्या खनिज आपको मिल जाएंगे? सैंडस्टोन मिलेगा, चूना पत्थर है ना, लाइमस्टोन मिल जाएगा, और मार्बल्स, एस्बेस्टोस, एस्बेस्टोस हिंदी में क्या होता है? अभ्रक, ओके। ये सारी कडप्पा सिस्टम की चट्टानों में मिल जाएगा। उसके बाद फिर यही कडप्पा सिस्टम की चट्टानें जो हैं ये विंध्यन सिस्टम में बदल गई। यहाँ पे लिखा गया है deposition of silt of river valleys. नदियों का उद्गम उस समय हो चुका था, तो वो नदियाँ जो है अपने साथ क्या क्या लाती हैं, सिल्ट लेके आती हैं, तो वो जमाव के कारण इन चट्टानों का निर्माण हुआ, विंध्यन सिस्टम की चट्टानों का, ओके। उस समय माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो छोटे छोटे जो जीवाश्म जो थे वो पृथ्वी पे आ चुके थे, ओके। और ये विंध्यन किस्म की जो चट्टानें हैं ये कंस्ट्रक्शन के लिए बहुत यूज़ की गई, जिसमें से आप देखेंगे कि जो रेड फोर्ट है, लाल किला, वो इसी से बनाया गया है, जामा मस्जिद जो है इसी से बनाया गया है, सांची का स्तूप इवन जो है इसी से बनाया गया है। बिहार में इसका इस्तेमाल कहाँ पे किया गया है? जो शेर शाह सूरी का मकबरा है सासाराम में, वो भी विंध्यन सिस्टम की चट्टानों से बनाया गया है। ठीक है, यहाँ पे क्या क्या आपको मिनरल्स मिल जाएंगे? Limestone, china clay, dolomite. Okay, फिर उसके बाद यही विंध्यन किस्म की चट्टानों के बाद अब कौन सा आता है? गोंडवाना सिस्टम। गोंडवाना सिस्टम की चट्टानें जो हैं वो कार्बन कार्बोनिफेरस से लेकर जुरासिक पीरियड के बीच में ये इन चट्टानों का निर्माण होता है। ओके, अब मैंने आपको बताया कि इसमें पीएचडी करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इतना याद रखिए, काम हो जाएगा। भारत में लगभग अंठानवे प्रतिशत जो कोयला है वो गोंडवाना क्रम की चट्टानों से प्राप्त होता है, जिसमें से आपको कहाँ कहाँ पे किस घाटी में मिलेगी? दामोदर की घाटी, सोन वैली, महानदी, गोदावरी, यहाँ पे आपको गोंडवाना सिस्टम की चट्टानें मिल जाएंगी। ठीक है, अब उस समय के बाद एक वोल्केनिक इरप्शन, यानी कि देखिए आप जब हम पढ़ते हैं विलुप्ति के बारे में, आपने पढ़ा होगा जियोलॉजिकल विलुप्ति के बारे में, ये पांच बार ऐसा हुआ था कि जो जितनी भी पृथ्वी पे प्रजातियां थीं वो विलुप्त हो गई थी, तो ऐसी पांच बार घटनाएं घटी थी। तो एक वो टाइम था कि गोंडवाना सिस्टम की चट्टानों के बाद एक विलुप्ति का समय आया, जिसमें से बहुत सारे जो जीव थे, जिसमें से डायनासोर्स जो है उस समय बहुत, आप जानते हो कि जुरासिक पीरियड में थे, तो वो बाद में ख़त्म हो जाते हैं। ठीक है, क्रेटेशियस पीरियड में आके लगभग ख़त्म हो जाते थे। कौन? डायनासोर्स। ठीक है, तो उस समय ख़त्म होने का कारण भी बहुत सारे बताए जाते हैं कि उल्का पिंड जो है पृथ्वी पे गिरी थी, टेम्परेचर बढ़ गया था, उसके बाद वहाँ से ज्वालामुखी की बरसात हुई और सारे के सारे जो है डायनासोर्स और जितने भी उनसे रिलेटेड प्रजातियाँ थी वो ख़त्म हो गई। ओके, तो यही वोल्केनिक इरप्शन उस समय जो है हुआ था और उसके बाद ये डेक्कन ट्रैप का निर्माण होता है। कब हुआ था? ये क्रेटेशियस पीरियड में हुआ था। ठीक है, तो क्रेटेशियस पीरियड में ही डायनासोर्स का अंत हुआ था और उसके बाद डेक्कन ट्रैप्स मिले थे। तो आज भी अगर आप भारत के डेक्कन ट्रैप्स में जाएंगे तो वहाँ पे डायनासोर्स के अवशेष जो है मिलते रहते हैं। जो जितने भी रिसर्चर्स हैं साउथ में, वो अपना रिसर्च करते रहते हैं डेक्कन ट्रैप में, ताकि जो वो ये भी पता कर सके कि डायनासोर्स की कौन कौन सी प्रजातियाँ उस समय में रही थी। ठीक है, तो ये डेक्कन ट्रैप के बाद फिर देखिए यहाँ पे कौन कौन से आपके चट्टान मिलेंगी। बसाल्ट, डोलोमाइट रॉक्स, ये सख्त चट्टानें हैं यहाँ पे महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश में यहाँ की चट्टानें जो है मिलेंगी आपको। उसके बाद फिर आता है टर्शरी सिस्टम। टर्शरी के बाद आ जाता है क्वाटरनरी सिस्टम। क्वाटरनरी एपॉक जो है, जो युग है, उसको दो भाग में डिवाइड करते हैं, प्लिस्टोसीन और होलोसीन।
अब ये जो क्वाटरनरी सिस्टम की चट्टानें ये कहाँ पे मिलेंगी? आपके पास इंदस और गंगा प्लेन्स में ये मिल जाती हैं, ठीक है। अब इसको दो भाग में बांटते थे, प्लिस्टोसीन और होलोसीन। प्लिस्टोसीन के समय क्या होता था? बांगर। बांगर आप जानते हैं ना क्या होता है कि ये पुरानी जलोढ़ मृदा होती है जो नदियों के द्वारा बहा के लाई जाती है। और खादर जो है वो प्लिस्टोसीन और होलोसीन, प्लिस्टोसीन जब ख़त्म हो रहा था और होलोसीन जब शुरू हो रहा था, ठीक है, तो उसके बीच में खादर का निर्माण होना शुरू हो जाता है। तो ये सब प्लेन एरिया में है क्वाटरनरी सिस्टम। तो जैसे कि प्लिस्टोसीन के टाइम ही आपके पास रण ऑफ कच्छ गुजरात में जो है वो उसका निर्माण हुआ था। और करेवा आप जानते हैं कश्मीर की वैली पहले लेक हुआ करती थी ये, उसके बाद ये करेवा सिस्टम का निर्माण प्लिस्टोसीन में हुआ। थार डेजर्ट राजस्थान का ये उस उस समय ही होना शुरू। अब देखते हैं बिहार का भूवैज्ञानिक संरचना। हमने देखा था बिहार में सिर्फ चार तरह की चट्टानें हैं, वो कौन कौन सी? बिहार के अगर आप उत्तर पश्चिमी भाग में जाएंगे जो कि वेस्ट चंपारण का हिस्सा है, वहाँ पे आपको किस तरह की चट्टानें मिलेंगी? टर्शरी रॉक्स मिलेंगी। ओके, बिहार के अगर आप दक्षिण में जाएंगे जो जमुई, नवादा, ये सब वाले जो एरिया है, यहाँ पे आपको किस तरह की चट्टानें मिलेंगी? यहाँ पे आपको धारवाड़ किस्म की चट्टानें मिलेंगी। और बिहार का जो दक्षिण पश्चिमी एरिया है वहाँ पे आपको विंध्यन क्रम की चट्टानें मिलेंगी। और बाकी जो बच गया यानी कि बीच वाला जो येलो वाला एरिया आप देख रहे हैं, यहाँ पे कौन सा मिलेगा? आपको क्वाटरनरी रॉक्स मिलेंगे। अब एज क्लासिफिकेशन देखिए, सबसे पुरानी चट्टानें कौन सी हैं? ये जो दक्षिण वाला भाग है यहाँ पे ये सबसे पुरानी चट्टानें हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पे कौन सा आ जाता है? ये जो उत्तर पश्चिम वाला भाग है विंध्यन क्रम की चट्टानें, ये सबसे पुरानी, ये उसके बाद आता है। सबसे पुरानी कौन सी? धारवाड़, उसके बाद विंध्यन, उसके बाद टर्शरी जो कि उत्तर पश्चिमी भाग में है वेस्ट चंपारण में, उसके बाद कौन सा आता है? क्वाटरनरी चट्टानें, ठीक है। तो ये क्रोनोलॉजी में इस तरीके से इन चट्टानों का निर्माण होता है। ओके, नाउ आगे बढ़ते हैं। पहले हम देख लेते हैं धारवाड़ रॉक्स। हमने देखा था कि इसका निर्माण कब हुआ था, प्री कैम्ब्रियन पीरियड में ये चट्टानें बनी थी। कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? जमुई, नवादा, मुंगेर, खड़गपुर की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ पे, राजगीर, बोधगया। इसमें से कौन कौन से रॉक्स हैं, कौन कौन सी चट्टानें है ना, यहाँ पे आपको मिलेंगी शिस्ट, नीस, फाइलाइट, क्वार्ट्जाइट, ठीक है, ये चट्टानें आपको यहाँ पे मिलेंगी। हालांकि इतना आपको डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप देख लीजिएगा थोड़े चट्टानों के नाम, बीपीएससी पूछ भी सकती है थोड़ा, क्योंकि आजकल थोड़ा एग्जाम का पैटर्न वो चेंज कर रहे हैं, क्वेश्चंस पूछने का तरीका। तो आ, क्या इसमें फॉसिल्स होते हैं? हमने देखा था धारवाड़ किस्म की चट्टानों में कोई किसी तरह के फॉसिल्स नहीं होते हैं। और इसमें कौन कौन से खनिज पाए जाते हैं? कोबाल्ट, मैग्नीज, अभ्रक, एस्बेस्टोस, ठीक है, क्रोमियम, ये वहाँ पे पाया जाता है। अगर हम विंध्यन क्रम की चट्टानों की बात करें तो इसको दो भाग में बांटते हैं, एक लोअर विंध्यन चट्टानें और एक अपर विंध्यन क्रम की चट्टानें। लोअर विंध्यन क्रम की जो चट्टानें हैं वो कहाँ पे मिलेगी? जो सोन नदी है उसके उत्तरी भाग वाला जो एरिया है, सो सोन नदी कहाँ पे? रोहतास डिस्ट्रिक्ट में, उसका उत्तरी भाग वाला एरिया है, वहाँ पे आपके पास लोअर विंध्यन क्रम की चट्टानें मिल जाएंगी, ठीक है। इसमें कौन कौन से मिनरल्स आपको मिलेंगे? लाइमस्टोन, सैंडस्टोन या शेल और शेल, ठीक है। ये जो विंध्यन क्रम की चट्टानें हैं ये किस लिए फेमस है? सीमेंट इंडस्ट्री के लिए।
वहीं अगर अपर विंध्यन रॉक्स की बात करें तो रोहतास और कैमूर डिस्ट्रिक्ट में मिलेंगी। यहाँ पे कौन कौन से मिनरल्स हैं? Sandstone, shale, conglomerate, quartzite. Okay, और रोहतास में एक जगह है अमझोर, ये किस लिए फेमस है? पायराइट के प्रोडक्शन के लिए। तो पायराइट का फॉर्मूला क्या है? एफ ई एस टू, ठीक है। ये आपका एक केमिस्ट्री का एक क्वेश्चन हो गया, साइंस का। पायराइट के क्वेश्चन क्या हो गया? एफ ई एस टू, ठीक है, इसलिए ये फेमस है वहाँ पे। ये क्वेश्चन भी पूछा जा, जा सकता है कि पायराइट प्रोडक्शन के लिए जो है बिहार का कौन सा हिस्सा जो है वो फेमस है। वो को ऑप्शंस में दे देंगे विंध्यन क्रम की चट्टानों में जो एरिया आता है वो, या धारवाड़ क्रम की, तो ये आपको यहाँ से याद रह जाएगा विंध्यन वाला पार्ट। उसके बाद टर्शरी रॉक्स के बारे में देखते हैं। हम क्रोनोलॉजी में बढ़ रहे हैं, जिस तरह से चट्टानों का निर्माण हुआ था, ठीक है, उसी तरीके से देख रहे हैं। पहले हमने धारवाड़ देखा, विंध्यन देखा, अब हम टर्शरी की बात करते हैं। अब हम देखते हैं टर्शरी रॉक्स के बारे में। टर्शरी रॉक्स बिहार में कहाँ पे पाए जाते हैं? टर्शरी किस्म की चट्टानें ये हिमालय के दक्षिण भाग में मिलेंगी, जो शिवालिक पर्वत श्रेणी में मिलेंगी। शिवालिक पर्वत श्रेणी मतलब हिमालय को हम तीन भाग में बांटते हैं, जो दक्षिण का भाग होता है उसको शिवालिक पर्वत श्रेणी के नाम से जाना जाता है। बिहार में ये पश्चिम चंपारण में आपको मिल जाएगा शिवालिक पर्वत श्रेणी, और यहाँ पे आपको सोमेश्वर जो पहाड़ है और दून वैली, दून की घाटी, उसके बीच में आपको टर्शरी रॉक्स सिस्टम मिल जाएगा, जो हमने अभी मैप पे देखा था। मिनरल्स कौन से होते हैं? कॉन्ग्लोमरेट, सैंडस्टोन, लाइमस्टोन। और यहाँ पे क्योंकि टेथिस सी के द्वारा जो सेडिमेंट्स डिपॉजिट किए गए थे, इसलिए यहाँ पे पॉसिबिलिटी ये भी है कि मिनरल ऑयल्स, खनिज तेल होने की संभावना भी है। तो ये भी क्वेश्चन निकल के आ सकता है कि खनिज तेल होने की संभावना जो है किस तरह के चट्टानों में पाया जाता है, बिहार के किस डिस्ट्रिक्ट में पाया जाता है, ये आपसे पूछा जा सकता है। नेक्स्ट देखते हैं क्वाटरनरी रॉक्स के बारे में। इनका निर्माण कब हुआ था? प्लिस्टोसीन और होलोसीन पीरियड के टाइम में। बिहार का जो गंगा प्लेन है, पेनिनसुलर प्रायद्वीपीय पठार, वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। इनमें लेयर्स पाए जाते हैं, क्योंकि इनका निर्माण जो है वो चूना, कंकड़, छोटे छोटे पत्थरों से हुआ है, इसलिए इसमें लेयर्स पाए जाते हैं। स्लोप क्या है? जेंटल है, मतलब एक स्लोप तो ऐसा हो सकता है, पहाड़ी वाला एरिया का स्लोप किस तरह से होता है, ऐसा है, इसका स्लोप ऐसा है। हमने देखा था मैदानी भाग है तो स्लोप जेंटल है। गहराई कितनी है इसकी? हज़ार मीटर से लेके पंद्रह सौ मीटर तक टोटल जो है, यहाँ से यहाँ तक इसकी गहराई है, ठीक है। आप देखते हैं physical structure of Bihar. Bihar के फिजिकल स्ट्रक्चर की बात करें तो इसमें तीन पार्टों में बांटा जाता है। एक तो शिवालिक की पर्वत श्रेणी जो है पहला, दूसरा क्या था प्लेन एरियाज ऑफ बिहार, वो भी हमने देखा, और लास्ट वाला पार्ट होता है narrow plateaus of south Bihar, यानी कि दक्षिण बिहार का संकीर्ण पठार। ये तीन भागों में बिहार का फिजिकल स्ट्रक्चर जो है डिवाइड किया जाता है। तो खैर इसके पहले ही हम शुरू करें, एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ। द्वाब किसे कहते हैं? आपको पता होगा कि दो नदियों के बीच वाला जो एरिया होता है उसको द्वाब कहा जाता है, ठीक है। तो इस मैप पे आप देखिए कि इस तरीके का अगर डिवीज़न किया जाए बिहार के क्षेत्र को, तो कि ये गंडक नदी है, ये कोसी नदी है, इसके बीच वाला एरिया क्या कहलाएगा? गंडक कोसी दोआब, ठीक है। सिमिलरली ये कोसी महानंदा दोआब। तो नदियों के बीच में जो एरिया वाला एरिया है उसको हम दोआब कहते हैं, और दोआब के हिसाब से हम बिहार का फिजिकल डिवीजन इस तरीके से कर सकते हैं। बाकी आप यहाँ पे देख लीजिए, नीचे वाला जो पार्ट है गंगा का, ये भोजपुर का रीजन है, ये मगध का प्लेन है, यहाँ पे खड़गपुर की पहाड़ी है, ये दक्षिण जो बिहार का सबसे दक्षिण पार्ट है वो वाला, और ये कैमूर की प्लेट्यू है, ठीक है। धीरे धीरे इन सब के बारे में पढ़ेंगे क्या इनकी खासियत है। शिवालिक माउंटेन रेंजेस की बात करते हैं, इसमें इसको भी आप तीन पार्ट में बांटिए। अब ज़रा मैप में देखिए, पहली चीज़ सोमेश्वर की जो रेंजेस हैं पहाड़ी, वो हरहा वैली जिसको हम दून वैली के नाम से भी जानते हैं, और तीसरा है रामनगर दून, ठीक है। सोमेश्वर रेंजेस, इसकी शुरुआत कहाँ से होती है? ये त्रिवेणी कलान कैनाल से शुरू होती है, त्रिवेणी नहर है वहाँ से शुरू होती है और भिकना ठोरी पास पे ख़त्म हो जाती है। इसकी लंबाई लगभग पचहत्तर किलोमीटर है और चौड़ाई छः किलोमीटर तक है। इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? 880 मीटर। ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है। तो यहीं पे सोमेश्वर का किला भी स्थित है। तो सबसे ऊंची जगह बिहार में कहाँ पे है? सोमेश्वर रेंजेस में, कितना? 880 मीटर का। यहाँ पे बहुत सारे पासेस पाए जाते हैं, क्योंकि रिवर का इरोजन, अपरदन की क्रियाएं होने की वजह से पासेस का निर्माण हो गया है। जब हम नदियों के बारे में पढ़ेंगे तो इसके रिवर अपना कोर्स किस तरह से चेंज करती है, वैली फॉर्मेशन कैसे करती है, ये सब चीज़ें हम वहाँ पे देखेंगे। लेकिन खैर पहाड़ी एरिया में जो आप पासेस देखते हैं ये वही चीज़ है। तो पासेस यहाँ पे बहुत सारे पाए जाते हैं, जैसे उदाहरण के तौर पे सोमेश्वर पासेस, मरवात पासेस और भिखनाठोरी पासेस। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं हरा वैली, जिसको हम दून वैली के नाम से भी जानते हैं। ये सोमेश्वर रेंजेस से स्टार्ट होते हैं और रामनगर दून तक ख़त्म हो जाते हैं। इनकी कुल लंबाई कितनी है? 24 किलोमीटर। एग्जैक्ट फिगर याद नहीं रखना, आप इतना याद रखिए कि सोमेश्वर रेंजेस की लंबाई ज़्यादा है, कितनी है? 75, और हरा वैली कितना? 24 किलोमीटर के लगभग। ओके, रामनगर दून की बात करें तो ये रामनगर हिल्स के दक्षिण में पड़ता है पड़ता है। इसकी जो लंबाई है वो है 32 किलोमीटर और चौड़ाई कितनी है? 8 किलोमीटर। इसका हाईएस्ट पीक, सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? संतपुर के पास, उसकी लंबाई कितनी है? 242 मीटर। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी पूछा जा सकता है कि रामनगर दून में सबसे हाईएस्ट पीक कौन सी है, तो संतपुर के पास 242 मीटर। अगले चलते हैं बिहार का प्लेन रीजन। अब इसको दो भाग में बांट दीजिए, नॉर्थ बिहार का प्लेन और साउथ बिहार का प्लेन। नॉर्थ बिहार के अगर प्लेन रीजन की अगर आप बात करें, पूरा रीजन आप देखिए बिहार के, ज़रा मैप को आप देखिए तो बिहार के नॉर्थ में कौन सा, उत्तर में कौन सा देश पड़ता है? नेपाल। दक्षिण में क्या मिलेगा आपको? छोटा नागपुर का पठार। और उसके बाद अगर हम ये प्लेन रीजन बिहार के बारे में बात करें, ऐसा नहीं कि इसमें पहाड़ियाँ नहीं है, पहाड़ियाँ हैं, थोड़ी बहुत हैं, लेकिन उसको हम कंसिडर नहीं कर रहे क्योंकि 95% जो इसका पार्ट है वो पूरा का पूरा प्लेन एरिया में आ जाता है, ठीक है। तो टोटल एरिया कितना बनाते हैं ये दोनों मिलके प्लेन एरिया 90,650 स्क्वायर किलोमीटर के आसपास।
सी लेवल से कितना इनका औसत ऊंचाई कितनी है, 60 मीटर से 120 मीटर के आसपास। और स्लोप क्या है, जेंटल। जेंटल मतलब तीव्र स्लोप नहीं है, प्लेन एरिया है इसलिए स्लोप जेंटल है। मतलब हर किलोमीटर पे 6 सेंटीमीटर का ढलान आपको मिलेगा, देखने को मिलेगा। नॉर्थ बिहार के प्लेन की बात करें तो इसका टोटल एरिया आ जाता है 56,980 किलोमीटर। इसमें दुआब बनते हैं, हमने देखा था दुआब, दो नदियों के बीच वाला जो एरिया होता है दुआब कहलाता है, ठीक है। रिवर मियांद्रिंग, रिवर मियांद्रिंग क्या होती है, जब नदी जो है अपने कोर्स को शिफ्ट कर जाती है। जैसे जब हम नदी के बारे में पढ़ेंगे तो उसमें मैं आपको समझा दूंगा फिगर लेके कैसे क्या होता है। नदी जो है अपने कोर्स से मुड़ जाती है, उसको जहाँ ढलान मिलती है वहाँ पे मुड़ जाएगी और फिर जो ओरिजिनल कोर्स था उसको छोड़ देगी। उसके बाद क्या करती है कि वो वापस जो जब मुड़ी है तो वहाँ से बहना शुरू कर देगी। जब उसमें पानी ज़्यादा आ जाता है तो वो तीव्र गति से बहना शुरू कर देती है वर्षा के टाइम में। अब पानी जब कम होता है तो वापस से वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाती है, तो लेकिन वो जहाँ पे बह रही थी वहाँ पे एक झील का निर्माण कर देती है, ठीक है। तो इस तरह से ये रिवर मियांद्रिंग का प्रोसेस होता है, जिसकी वजह से हम वैसी झील को क्या कहते थे, ऑक्सबो लेक्स, ठीक है, जिसको छार झील भी बोला जाता है हिंदी में। तो रिवर मियांद्रिंग की चीज़ें हमको देखने को मिलेंगी। ये सारी चीज़ें आपको जो हिमालय से निकलने वाली नदियाँ हैं, उत्तर बिहार की नदियाँ, वहाँ पे इस तरह की क्रियाएँ जो हैं देखने को मिल जाती हैं। जब हम नदियों के बारे में पढ़ेंगे तो डिटेल में यहाँ पे पढ़ लेंगे, ठीक है। दियारा आइलैंड्स, नदियों के द्वारा बनाए गए जो द्वीप हैं यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं नॉर्थ बिहार का प्लेन। इसको हम फर्दर अगर क्लासीफाई करें, डिवाइड करें, तो एक आता है भाबर। भाबर क्या होता है, जहाँ पे पहाड़ ख़त्म होता है और जब मैदान शुरू होने हो जाते हैं वहाँ से, ठीक है। अब वो मैदान एग्जैक्टली शुरू नहीं हो जाते, वहाँ पे आपको कंकर पत्थर ये सब देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वो वाला एरिया एक तरह से थोड़ी चौड़ी पट्टी होती है 10 से 15 किलोमीटर के आसपास, वो वाला एरिया क्या कहलाता है, भाबर, ठीक है। तो एक सब तराई रीजन आपको मालूम है वो कहाँ से शुरू होगा, भाबर का। ऐसे 7 डिस्ट्रिक्ट हैं जो वहाँ से भाबर वाला एरिया शुरू होता है। ये वेस्ट चंपारण, ईस्ट चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज, ठीक है। ये वाला यहाँ पे कुछ चौड़ी पट्टी है जो भाबर वाले एरिया में आ जाती है, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर ये डेवलप्ड कहाँ पे है, ये बिहार के पूर्वी क्षेत्र में ज़्यादा डेवलप है, क्योंकि वहाँ पे वर्षा ज़्यादा होती है, इसलिए वहाँ पे ये वाला एरिया ज़्यादा डेवलप्ड है। उसके बाद आ जाता है बांगर। बांगर क्या होती है, पुरानी जलोढ़ मृदा। उसके बाद आता है खादर। खादर क्या, नवीन जलोढ़ मृदा। और उसके बाद चौर, इसको ऑक्सबो लेक कहते हैं, चौर लोकल भाषा में कहते हैं, मन भी कहते हैं, या छार लेक बोल लीजिए, एक ही बात है, ठीक है। बांगर क्या होता है, जब पुरानी मृदा जो है नदियों के द्वारा बहा के लाया जाता है और वो डिपॉजिट कर दिया जाता है, तो वहाँ पे जिस तरह का निर्माण होता है उसको हम क्या कहते हैं, बाबर, Bangar, not Babar, sorry, it's called Bangar, okay. तो ये बिहार का जो उत्तर पश्चिमी भाग है वहाँ पे इस तरह की विशेषताएं देखने को मिलती हैं। यहाँ पे कंकड़ ज़्यादा होते हैं, मैंने आपको बताया था कि पहाड़ ख़त्म हो रहे हैं तो वहाँ से आपको कंकड़ पत्थर देखने को ज़्यादा मिलेंगे, ठीक है। और कैल्शियम कार्बोनेट जो है यहाँ पे ज़्यादा पाया जाता है, कंकड़।
उसके बाद हम देखेंगे खादर। खादर क्या होता है कि नई जलोढ़ मृदा के द्वारा निर्माण की गई जो आ, हमारे पास जो क्षेत्र है उसको हम क्या कहते हैं, खादर क्षेत्र। मतलब जो मिट्टी है वहाँ पे खादर सिस्टम। ये आपको कहाँ पे मिलेगी, कोसी और गंडक नदी के मध्य जो है खादर सिस्टम जो है वो ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। फर्टिलिटी ज़्यादा होती है, ठीक है, क्योंकि ये हर साल रिन्यू होता रहता है, नदियाँ जो है हर साल जो है इसको चेंज करती रहती है, तो इसलिए यहाँ पे फर्टिलिटी जो है वो ज़्यादा देखने को मिलती है। ऑक्सबो लेक्स हमने देखा था, रिवर आइलैंड यहाँ पे बनते रहते हैं, ठीक है। और जैसे कि एक उदाहरण के तौर पे देख लेते हैं, राघोपुर रिवरिन आइलैंड, मतलब नदियों के द्वारा बनाया गया एक द्वीप कौन सा है, वैशाली डिस्ट्रिक्ट में राघोपुर। उसके बाद चौर और मन क्या होता है, हमने देखा था ये ऑक्सबो लेक या फिर इनको रिवरिन आइलैंड भी कहते हैं। और उसके उदाहरण कौन से हैं, ईस्ट चंपारण की बात करें तो सुंदरपुर, बहादुरपुर। वेस्ट चंपारण की बात करें तो आपके पास लखनी चौर, उसके बाद पिपरामन, सिम, सिमरीमन, ये सब आप देख लीजिएगा, ठीक है। ये सब बिहार में ही जगह है, इन सब के नाम आप देख लीजिएगा। साउथ बिहार का प्लेन, इसका टोटल एरिया कितना होता है, तैंतीस हज़ार छः सौ सत्तर स्क्वायर किलोमीटर। यहाँ पे हिल्स कौन से हैं हमारे पास, खड़गपुर, राजगीर, गया, ठीक है। अभी देखिए ये प्लेन वाला एरिया, यहाँ पे हिल्स कहाँ हैं, मैंने आपको बताया कि पूरा प्लेन एरिया नहीं है, थोड़े से हिल्स भी हैं। तो कौन से हिल्स हैं, खड़गपुर की पहाड़ी, राजगीर में जो हिल्स हैं, गया में हिल्स हैं, ठीक है। और छोटा नागपुर प्लेट्यू की अगर हम बात करें तो उसका कुछ हिस्सा जो बिहार में पड़ता है उसमें कौन कौन से हिल्स हैं, रामशिला, जेठियान, प्रेतशिला, पीर हिल्स जो बिहार शरीफ में, ये सारे हिल्स हैं। अब इन हिल्स की लोकेशन क्या है ये सब भी आपको पढ़ना चाहिए क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। अभी बीपीएससी ने क्वेश्चन भी पूछा था कि ब्रह्मयोनि हिल्स कहाँ पे पाया जाता है, गया डिस्ट्रिक्ट में था। वो क्वेश्चन इसलिए आया था क्योंकि करंट अफेयर का क्वेश्चन था कि जब रोपवे सर्विसेज का उद्घाटन किया जा रहा था तो छः रोपवे सर्विसेज का उद्घाटन किया जाना था, जिसमें से ब्रह्मयोनि हिल्स पे भी एक रोपवे सर्विस का उद्घाटन किया जाना है, इसलिए वो क्वेश्चन जो है वो आ भी गया था। खैर आगे देखते हैं। यहाँ पे नेचुरल लेवीज यानी कि प्राकृतिक कटबंध जो है वो पाए जाते हैं। नेचुरल लेवीज क्या होते हैं, देखिए जब नदी एक जब संकीर्ण पठारों से निकलती है तो वो कोर्स शिफ्ट नहीं करती क्योंकि वहाँ का सतह जो है काफ़ी हार्ड रहता है, ठीक है। तो परमानेंट एक बैंक जो है वो बन चुका है, रिवर जो है वहीं से बहती है आती है, पानी कम होता है वहाँ पे, जो ये साउथ बिहार का प्लेन है वहाँ से जो नदियाँ निकलती हैं उनका पानी कम होता है, इसलिए एक वो इरोजन की जो प्रक्रिया है वो भी कम होती है, इसलिए एक परमानेंट बैंक किनारा इनका बन चुका है यहाँ पे, वो भी हमको देखने को मिलता है, ठीक है। तो ऐसी बहुत सारी नदियाँ हैं जो गंगा के समान बहती हैं, ठीक है। ये सब हम देखेंगे जब रिवर्स के बारे में बात करेंगे। गंगा के पैरेलल बहती हैं, उसके बाद कुछ नदी हैं जो गंगा में मिल जाती हैं, जैसे कौन कौन सी नदी है, पुनपुन, किऊल, फल्गु। फल्गु नदी जो है वो एक ताल रीजन में आके ख़त्म हो जाती है, ताल मतलब तालाब वाला एरिया है, वहाँ पे आके ख़त्म हो जाती है।
ओके, तो ये जो ताल वाला एरिया आप पूरा देखेंगे ये पटना से शुरू होता है, लगभग भागलपुर तक आप चले जाइएगा, 25 किलोमीटर की एक चौड़ी पट्टी है जहाँ पे आपको सिर्फ आपको लगे सकता है कि ये नदी है, नदी नहीं है, ये वो तालाब जैसा एरिया जो है वो बन चुका है नदियों के कारण। उसके बाद उदाहरण के तौर पे वो ताल कौन-कौन से हैं, मोकामा ताल, ठीक है, बढ़ैया ताल, कबर ताल। कबर ताल कहाँ पे, भागलपुर में। तो दुनिया का सबसे बड़ा जो ताल रीजन है वो कहाँ पे मिलेगा, ये क्यूल नदी और हरिवर हरोहर नदी का जो रिवर बेसिन है वहाँ पे, मोकामा यानी कि पटना में है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, ये किस ज़िले में जो है सबसे बड़ा ताल रीजन पाया जाता है, तो पटना में, कहाँ पे, क्यूल और हरोहर रिवर बेसिन में। उसके बाद हम बात करें साउथ बिहार प्लेन की, तो इसका फर्दर डिवीजन आप करेंगे तो क्या मिलेगा, सोन गंगा दोआब, जिसको हम भोजपुर का प्लेन भी कहते हैं। और अगला पार्ट आ जाता है कि मगध का प्लेन जो हमने अभी देखा था, और अंग का प्लेन, प्लेन्स ऑफ अंग, ठीक है। सोन गंगा दोआब ये क्या होता है, जो सोन नदी है उसका पश्चिमी भाग है उसको हम सोन गंगा दोआब भोजपुर का प्लेन के नाम से जानते हैं। मगध का प्लेन क्या कहाँ आता है, सोन नदी और क्यूल नदी के बीच वाला एरिया क्या होता है, मगध का प्लेन कहलाता है। और अंग का प्लेन क्या होता है, क्यूल से आप चले जाइए राजमहल हिल तक, ये आपके पास अंग का प्लेन है। Okay, southern narrow plateau region, southern narrow plateau region मतलब बिहार का जो दक्षिण संकीर्ण पठारीय क्षेत्र है उसके बारे में हम देखते हैं। कौन कौन सा रीजन है, कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट आते हैं इसमें, कैमूर, मुंगेर, बांका, जमुई, नवादा, औरंगाबाद, रोहतास, ठीक है। और हमने देखा था यहाँ पे किस तरह की चट्टानें थी, धारवाड़ किस्म की चट्टानें थी, और ये सबसे पुरानी पुराना क्षेत्र है बिहार का। उसके बाद इसको फर्दर क्लासीफाई करें तो इसको हम कैमूर के पठार, पहला क्या आ जाता है कैमूर का पठार, और दूसरा क्या आ जाता है खड़गपुर की पहाड़ियाँ। कैमूर के पठार को एक नाम से और जानते हैं जिसको हम कहते हैं रोहतास प्लेटू, रोहतास का पहाड़। जो रोहतास का पहाड़ है ये किस क्षेत्र में आता है, किस तरह की चट्टान से बना हुआ है, हमने पढ़ा था विंध्यन क्रम की चट्टानों से बना हुआ है, ठीक है। और ये विंध्यन क्रम की चट्टानें जो है कहाँ से शुरू होती है, जबलपुर से शुरू होती है और रोहतास डिस्ट्रिक्ट है, जबलपुर मध्य प्रदेश में रोहतास तक ख़त्म हो जाती है, ठीक है। टेरेन जो होता है इसका रफ है। रफ टेरेन मतलब क्या होता है कि इसमें इरोजन जो है, अपरदन की क्रियाएं बहुत ज़्यादा हुई है, इसलिए यहाँ पे जो है टेरेन मतलब ऊबड़ खाबड़ जो है यहाँ का एरिया है। यहाँ पे सैंड स्टोन आपको मिल जाएगा, बलुआ पत्थर यहाँ पे बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। अगर हाइट की बात करें तो साढ़े चार सौ मीटर के लगभग इसकी हाइट है। सोन नदी जो है वो कैमूर के पठार को अलग करती है छोटा नागपुर के पठार से। छोटा नागपुर पठार हमने देखा था दक्षिण भाग में है, तो सोन नदी जो है वो इसको अलग करती है।
खड़गपुर हिल्स की बात करें तो ये कोडरमा प्लेट्यू जो झारखंड में है उसके आ, आ, उत्तर पश्चिमी भाग में खड़गपुर की पहाड़ियाँ पाई जाती हैं। इसकी औसत ऊंचाई कितनी है? 510 मीटर, ठीक है। और रीजन कहाँ से आता है? अगर आप बांका से शुरू करें पूर्वी साइड से, बांका से शुरू करें पश्चिमी साइड तक आएँ तो आपको जमुई तक ये पूरा का पूरा एरिया जो है खड़गपुर हिल से भरा हुआ है। ये धारवाड़ रॉक सिस्टम का पार्ट है, ठीक है। मिनरल्स कौन से मिलेंगे? Slate, quartzite, asbestos, bauxite, porcelain, sandstone, ये सारे वहाँ पे, पोर्कलिन मतलब चीनी मिट्टी, ये सारे मिनरल्स वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। अभी हमने बिहार के क्लासिफिकेशन की बात करी थी, हमने देखा था कि बिहार के जो ज्योग्राफिकल स्ट्रक्चर है उसको तीन भाग में हमने डिवाइड किया था। किस तरीके से? जो बिहार का शिवालिक माउंटेन रेंजेस, फिर बिहार के प्लेन्स के बारे में बात की थी, और दक्षिण बिहार का जो संकीर्ण पठारी एरिया था उसके बारे में हमने बात की थी। लेकिन एक प्रोफेसर हैं राम नरवेश और इनायत अहमद, उन्होंने बिहार का क्लासिफिकेशन में दस ज्योग्राफिकल एरिया की बात की है। तो ये क्वेश्चन एक्चुअली एक बार आया था इसलिए मैंने इसको इंक्लूड कर दिया है। वो दस एरिया कौन कौन से हैं ये पूरा का पूरा चार्ट बना के दिया हुआ है, ठीक है। अब मेरा यहाँ पढ़ने का कोई एक एक मतलब है नहीं, इसमें कुछ समझाने वाला नहीं है, बस देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आया, आया भी था कि कितने भाग में जो है वो बांटा जाता है बिहार के ज्योग्राफिकल रीजन को according to professor Ram Parvesh and professor Inayat Ahmad. तो आंसर क्या हो जाएगा? दस। कुछ क्वेश्चन देखते हैं। Which is the highest peak of Bihar? ऐसे क्वेश्चन जो बीपीएससी ने पहले पूछे हुए हैं। बिहार की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? वो आपके पास ऑप्शंस हैं hills of Pir, hills of Parasnath, hills of Jethiya या हिल्स ऑफ सोमेश्वर। तो हमने हमारा आंसर क्या हो जाएगा? Option number C Someshwar. कितना था? 880 मीटर, जहाँ पे सोमेश्वर का किला स्थापित है। Which type of rock is found in the district of Jamui and Munger? Munger district में किस तरह की चट्टानें पाई जाती हैं? विंध्यन, टर्शरी, क्वाटरनरी, क्वाटरनरी या फिर धारवाड़। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option number D Dharwad. According to the geological structure Bihar has been divided into how many parts? कितने भाग में बिहार को बांटा गया है? तीन, चार, पाँच, छः। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? तीन। लेकिन अगर वो प्रोफेसर का नाम आ जाए और दस रहे तो आप दस पे टिक लगाइएगा। Which sub part among the following separates Bihar from Nepal? कौन सा उपभाग है जो बिहार को नेपाल से अलग करता है? सोमेश्वर रेंजेस, दून वैली, रामनगर दून या शिवालिक रेंजेस। तो सबसे ऊपर कौन है? क्या सो इसमें से दो बच्चों को कन्फ्यूज़न हो सकता है, सोमेश्वर रेंजेस या फिर शिवालिक रेंजेस। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Someshwar ranges. Okay, फिर Kaimur plateau is also known as, Kaimur plateau को किस नाम से जाना जाता है? ये भी हमने देखा था। Vindhyan plateau, Rohtas plateau, Rajgir plateau या फिर रामनगर प्लेट्यू। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Rohtas plateau.
From which place the plateau of Kaimur starts? Hazaribagh, Ranchi, Deoghar या फिर जबलपुर। जो कैमूर का पठार है वो कहाँ से शुरू होता है? रांची से, जबलपुर से, हजारीबाग से या देवघर से? तो आंसर क्या हो जाएगा? जबलपुर से। और ख़त्म कहाँ होता था? रोहतास में। ठीक है। In which epoch the Dharwad system of rocks formed? Dharwad किस्म की जो चट्टानें थी वो कौन से युग में बनी थी? प्री कैम्ब्रियन, पेलियोजोइक, सेनोजोइक या फिर मेसोजोइक? तो आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, pre Cambrian. In which district of Bihar the world largest tall area is formed by Kiul, Harihar, Harohar rivers? Bihar का कौन सा क्षेत्र है जहाँ पे सबसे बड़ा ताल क्षेत्र बनाया जाता है क्यूल और हरिहर नदियों के द्वारा? ऑप्शन है कैमूर, पटना, जहानाबाद या फिर लखीसराय। तो आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, Patna. उसके बाद आता है natural levees are formed in which part of Bihar? जो प्राकृतिक तटबंध है वो कहाँ पे पाए जाते हैं? North plain area, south plain area, Khadar या फिर बांगर। तो हमने देखा था साउथ प्लेन एरिया जो है वहाँ पे पाए जाते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास इस तरह के क्वेश्चंस थे जो इस चैप्टर में पूछे गए हैं और आप इनके आप जो जो मेजर पॉइंट्स थे वो मैंने लिख दिए हैं। ठीक है, तो वो आप देख लीजिएगा, सारे मेजर पॉइंट्स याद कर लीजिए। मिनरल्स कहाँ पे होते हैं, सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, कौन से डिस्ट्रिक्ट कौन से क्षेत्र में आता है, किस तरह की चट्टानें वहाँ पे पाई जाती है। तो इसी तरह के क्वेश्चन जो हैं वो निकल के आते हैं। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे Bihar Special और बिहार की करंट अफेयर की जो सीरीज़ थी वो भी चल रही है, अभी आनी है, थोड़े दिनों में आपको वो सारी वीडियो मिल जाएंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद, जय हिंद।